नमस्कार में वीनल हतेकर MNS News Live में आप सभी दर्शों पुक्का स्वागत हैं देखते हैं आज की खास खबर शनिया मोशा दो हजार उननीस आज बन रहा है दूरलब सयोग इन वह उसे बनेंगे बिगड़े काम कर लगेगा साल का पहला सुषे गराण जाने आपकी राशी पर कैसा पड़ेगा प्रभाऊ आज साल दो हज़ार उननीस का पहला शनिश्चर अमावस है हर महने एक अमावस आती है यानि साल में बारदered अमावस आती है हर अमावस धर्मा के लिहास से खास होती है लेकिन साल 2019 के पहले अमावस में ऐसा दुरलब सायोग बन रहा है कि शनी देव प्रसनवों पर बिगड़े काम बना देंगे नए साल में पहले सुर्य ग्रहन 6 जनवरी को लगेगा पहले सुर्य ग्रहन पहुश अमावस यानि 5 जनवरी की आधी रात से 6 जनवरी की मत्यरात्री तक रहेगा साल के पहले सुर्य ग्रहन से राश्यों पर भी प्रभाव पड़ेगा आपकी राशी पर साल के पहले सुर्य ग्रहन का कैसा प्रभाव रहेगा आईए जानते हैं जो तिश चारियों के अनुसार साल दो हदा उनिस में तीन सुर्य ग्रहन लगेंगे पहला सुझे ग्रहन 6 जनवरी को, दूसरा 2 जुलाई को और तीसरा 26 दिसंबर को हर सुझे ग्रहन का प्रभाव राशियों पर पड़ता है किसी राशिय के लिए ग्रहन शुभर समाचा रेकर आता है तो किसी राशिय के लिए चिंता दाए चाल लाता है साथ ही दहरे की आवचकता है दूसरी राशी माने ब्रिशेफ राशी इस राशी के जाटेकों के लिए यह कापू लाबसहुगयों होगा धनलाब हो सकता है वितुछियात्रणा भी हो सकती है पाँच-वी मानस्तीह राशी। एक वरिवाग और मित्रों से बहत करने से बचना चाहिए तुला राशी वाले स्वास्थे खराब हो सकता है पैसों की कमी आ सकती है सवास्थे साथ ही कुशा भी कुश्यों का भी योग बन सकता है आठवी राशी मने रुचिक राशी, रुचिक राशी वालों अपने काम और धन संबन्दी फैसले में कुछ गलती कर सकते हैं, इसलिए सतर्पता बरत नहीं होगी धनु राशी साल का पहला ग्रहन इन राशी वालों के लिए कड़ा संगर्श लेकर आ सकता हैं, धन का दुरिपयोग न करें दस्वी राशी मने मकर राशी, इस राशी पर कोई बुरा असर नहीं पड़ेगा, लेकिन भविशक योजनाई किसी से शेयर करने से पहले बचे पुंबर राशी गुमने जा रहे है तो सावधान और सतर कर रहे, बारवी राशी और आकरी राशी मीन राशी सामा आज एक दायरोपद सुर्य ग्रहन का प्रभाव पढ़ सकता है, बहस बाद जिस से बचे मने इस लिजराइक की खास खबत देखने के लिए आज जी प्लेश टोर से मने इस हिंदी एप डाउनलोड करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूले धन्यवाद